हरतालिका तीज की पूजा आप किस तरीके से करें, आज की वीडियो में मैं आपको एकदम सरल तरीके से बताऊंगी। Hello everyone, welcome back to Sai Khushi Creations. तो चलिए जानते हैं कि हरतालिका तीज की पूजा किस प्रकार से करें। तो अगर आप घर पर बालू से शिवलिंग नहीं बना पा रहे हैं, आपके पास समय नहीं है, तो भी इस विधि से आप आसानी से पूजा कर पाएंगे। भारत के हर स्टेट में अलग-अलग तरीके से हरतालिका तीज मनाई जाती है। तो सबसे पहले ये देखिए, गणपति जी का पूजन होगा। तो गणपति जी को हम स्नान कराएंगे। दीपक मैंने यहाँ पर प्रज्वलित करके रखा है। दीपक पर हल्दी, कुमकुम, चावल और फूल अर्पित करेंगे। इस तरीके से हमारा जो दीपक है उनका पूजन जो है वो हो जाएगा। दीपक को नमस्कार करेंगे। उसके बाद हम गणपति जी का स्नान कराएंगे। तो गणपति जी को स्नान कराएंगे। आपके पास गणपति जी की मूर्ति ना हो तो आप सुपारी भी ले सकते हैं। सबसे पहले जल से, फिर दूध से और फिर वापस से जल से भगवान का स्नान कराएंगे और इसी प्रकार से शिवलिंग का भी अभिषेक कराएंगे। आप मिट्टी से भी शिवलिंग बना सकते हैं, बालू से भी शिवलिंग बना सकते हैं और आप इस तरीके से जो मार्केट के शिवलिंग होते हैं, जो शिव जी का विग्रह होता है, वो आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए, भगवान शिव का अभिषेक कराएंगे और उसके बाद उन्हें हमारी पूजा में विराजित करेंगे। अब हरतालिका माता की भी मूर्ति अगर आपके पास ना हो तो आप घर पर मिट्टी से बना सकते हैं या पार्वती माता की फ़ोटो रख सकते हैं। सबसे पहले गणपति जी का पूजन करेंगे। उसके लिए उन्हें मैंने स्थापित किया है चावलों का आसन देकर, और भगवान शिव को, शिवलिंग को मैंने केले के पत्ते का आसन दिया है। आप उन्हें भी चावलों के आसन पर बैठा सकते हैं। उसके बाद ये हरतालिका माता की मूर्ति है। तो हरतालिका माता ने जो पूजा है वो सखी उनकी जो है उन्हें हर कर ले गई थी, इसलिए ही इस तीज का नाम हरतालिका तीज भी है। तो पार्वती माता यानी गौरी माता और उनकी सखी दोनों की पूजा करी जाती है, इसलिए दो मूर्ति ली जाती है। तो मैंने यहाँ गणपति जी का पूजन कर दिया है। गणपति जी को हल्दी, कुमकुम, चावल, दुर्वा, फूल और वस्त्रमाला अर्पित करेंगे। इसके बाद हम माता हरतालिका का, उनकी सखी का और भोलेनाथ का पूजन करेंगे। हरतालिका माता को हल्दी, कुमकुम अर्पित करेंगे और उसी के साथ साथ उन्हें अक्षत अर्पित करेंगे, यानी चावल अर्पित करेंगे। अब हम भोलेनाथ को चंदन का तिलक करेंगे। भोलेनाथ को हल्दी या कुमकुम नहीं लगाते हैं, उन्हें आपको सिर्फ चंदन लगाना है। उसके बाद भगवान को चावल अर्पित करें और फिर वस्त्रमाला। वस्त्रमाला की जगह आप मोली भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके क्षेत्र में करी जाती हो। जैसा मैंने बताया, हर क्षेत्र और प्रांत के हिसाब से हरतालिका तीज की पूजा बदलती रहती है। जैसे आपके यहाँ होती हो, आप हमारी विधि देखकर अपने हिसाब से बदलाव करके पूजा कर सकते हैं। इसके बाद भगवान को मैंने फूल चढ़ा दिए हैं। फूल में अगर आप भोले बाबा के लिए सफ़ेद फूल ला पा रहे हैं तो वो आप ज़रूर अर्पित करें। इसके बाद हम बेलपत्र अर्पित करेंगे। तो इस तरीके से उल्टा करके भगवान को बेलपत्र अर्पित करना होता है।
सामग्री का वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। इसके बाद ये अघाड़े के पत्ते हैं, ये ज़रूर से चढ़ाए जाते हैं हरतालिका तीज पर। तो अघाड़े के पत्ते, बेलपत्र और सोलह चीज़ों के पत्ते चढ़ाए जाते हैं, सोलह प्रकार के पत्ते, जिसमें आपको फल और फूल के पत्ते लेने हैं, यानी ऐसे ही पेड़ के पत्ते लेने हैं जिन पे फल और फूल आते हों, दोनों में से कुछ भी। तो आप गुलाब, चमेली, कनेर, चंपा किसी के भी पत्ते ले सकते हैं और फलों में भी अनार, आम, सेब, केला किसी के भी पत्ते ले सकते हैं। तो ये देखिए, ओम नमः शिवाय बोलते हुए भगवान को पत्र अर्पित करेंगे और हरतालिका माता को भी अर्पित करेंगे। इसके बाद धूप दीप दिखा देंगे, आरती करनी है आपको, पर उससे पहले हम भगवान को भोग अर्पित करेंगे। तो भोग में गणपति जी को गुड़ नारियल का भोग मैं अर्पित कर रही हूँ और भगवान को फल चढ़ा रही हूँ। इस दिन उपवास यानी व्रत होता है, तो इसलिए मैंने फल चढ़ाए हैं। कई लोगों के यहाँ आटे से मिठाई बनाई जाती है, जैसे आपके यहाँ की खाने की परंपरा हो उन्हीं चीज़ों का आप भगवान को भोग लगाएं। उसके बाद हम माता को सुहाग का सामान चढ़ाएंगे। तो मैं आप हल्दी कुमकुम, मेहंदी, चूड़ियाँ, बिंदी ये सब ले सकते हैं। इसके बाद हरतालिका व्रत कथा करें, इसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। और लास्ट में कपूर आरती करके अपने पूजन को समाप्त करें। और इस तरीके से आप अपने अमर सुहाग के लिए भगवान से कामना करें और सभी सुहागिन स्त्रियां इस व्रत को करें। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.